नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए कमला उपन्यास का तेरहवां भाग। जो अधेड़ औरत लाश दिखाने के लिए हरेंद्र को ले गई, वह थी माती की बहन काती, अर्थात मातांगिनी की बहन कात्यायनी। इस मातांगिनी के साथ घनिष्ठता का या अवैध संबंध होने के लिए ही हरनाथ मैत्र ने एक दिन शशि मुखर्जी को समाज से बहिष्कृत करना चाहा था। हरनाथ के आंदोलन का फल यह हुआ कि शशि मुखर्जी की प्रणयिनी कैवर्त कन्या मातांगिनी गांव छोड़कर गांव से दूर बस्ती के उस छोर पर रहने के लिए लाचार हुई। जमींदार के कड़े हुक्म के कारण मातांगिनी को जब दूसरे गांव में गांव के बाहर जाकर रहना पड़ा, तब उसी के साथ उसकी बहन कात्यायनी की मोदी की दुकान भी पुरानी जगह से उठकर वहीं चली आई। कात्यायनी को इससे लाभ भी हुआ। आसपास के तीन चार गांव के आदमी उसके खरीदार हो गए। इसके सिवा स्टेशन के रास्ते पर होने के कारण छोटे बड़े सभी लोग उसकी दुकान पर आते और जरूरत की चीजें भी लगभग दुनी कीमत पर खरीदते थे। कात्यायनी की आमदनी पहले से बहुत बढ़ गई, लेकिन उसका सारा श्रेय शशि अपनी कार्रवाई को देने लगा। वह कहता था, उसी के कारण कात्यायनी की दुकान इस जगह उठकर आई है। सीधी सादी दोनों देहाती औरतों को इसका प्रतिवाद न करती। यह बात सुनते सुनते उन्हें भी एक तरह विश्वास हो गया। वे सोचती, ठीक ही तो है, शशि के कारण ही तो यह सब संभव हो सका। वह जगह शशि के लिए कुछ दूर अवश्य पड़ती थी, लेकिन उसका आना जाना बंद नहीं हुआ। मातंगिनी थी भक्त तथा उपासक और शशि था उसका इष्ट देव। अपने इष्ट देव के सारे उपद्रव सहकर उसकी सेवा करना कर्ता भजा संप्रदाय के मर्म की बात है। किंतु धर्म को यह स्पष्ट आज्ञा रहने पर भी इधर कुछ दिनों से मातंगिनी का भाव कुछ बदल गया था। वह पहले की तरह अब शशि की सेवा नहीं करती थी, किंतु इसके लिए मातंगिनी को विशेष दोष नहीं दिया जा सकता। कई महीने पहले मातंगिनी अपनी कलकत्ता प्रवासिनी मरणासन मौसी का तार पाकर उसकी सेवा करने के लिए कलकत्ते गई। कात्यायनी दुकान का हर्ज होने के ख्याल से जा नहीं सकी। वहां मातंगिनी चूड़ामणि योग में स्नान करके और मौसी स्वर्ग को स्वर्ग भेजकर उत्तराधिकार सूत्र से मौसी के कुछ सोने और चांदी के गहने, सात आठ गिन्नी और डेढ़ दो सौ के लगभग रुपए आंचल में बांधकर अपने गांव लौट आई। लौट आकर मातंगिनी ने जिस दिन शशि को अपना माल दिखलाया, उसी दिन से शशि उन चीजों को हस्तागत करने का जाल फेंकने लगा। अंत को बहुत कह सुनकर फुसलाहट सूद पर देकर रुपए बढ़ा देने का बहाना करके शशि ने वह रकम हथिया ली। उसने उन रुपयों से अपने नाम कई बीघे जमीन योगेंद्र मित्र की एक देनदार प्रजा से थोड़े ही दामों में खरीद ली। उसने यह दाव मारा, लेकिन मातंगिनी को इसकी जरा भी खबर नहीं होने दी। वह बेचारी जब सूद के लिए शशि से तगादा करती तो शशि उसे सूद दर, दर सूद वसूल कर देने की बात कहकर बहला देता, किंतु यह सब जबानी जमा खर्च पड़ता। इस विषय में हस्तनेस्त तो कर डालने के लिए मातंगिनी और कात्यायनी में अनेक युक्ति परामर्श हुआ, लेकिन उनके किए कुछ ना हो सका। शशि ने साफ जवाब पाने के लिए अनेक बार सोचने पर भी दोनों बहनों में से कोई शशि के आगे कुछ कह नहीं सकती थी। जमींदार का नौकर ठहरा, एक बार कलम फिराकर झूठ को सच और सच को झूठ कर सकता था। उसे चिढ़ाने से लाभ की अपेक्षा हानि की संभावना अधिक है। यही बात सात पांच सोचकर दबी रहती। इसके सिवा कात्यायनी कहती, मौसी चाहती थी इसलिए अपना सर्वस्व मातांगनी को दे गई थी, लेकिन भाग में नहीं लिखा तो भोग कैसे करें। मुझे तो मौसी कुछ दे नहीं गई, लेकिन इस दुकान की बदौलत राजभोग ना सही रूखी सूखी दो रोटियां खाकर पड़ी रहती हूँ, मुझे किसकी परवाह नहीं। इससे माती और भी चिढ़ जाती। वह ताने की बात किसी को भी सहन नहीं होती। यह तो दोनों बहनों में झगड़ा होने लगता और यह मुख अंधकार करके सिर पटकती, मानो कोठरी में जाकर भीतर से कुंडी बंद कर लेती। आज भी इसी तरह बहन के साथ शशि से तकादा करने की बात पर झगड़ा करके मातंगिनी अपनी कोठरी में चली गई। इसी समय शशि ने आकर किवाड़ को धक्का दिया। मातंगिनी ने किवाड़ खोल दिए और शशि को देखते ही मुंह फेर कर लालटेन के सामने खड़ी बैठकर सुपारी काटने लगी। मातंगिनी का रंग श्याम था, चेहरा एक भारी कछुए के समान, उसका धड़ एक भारी कछुआ था। नाम और रूप मिलाकर एक गज कच्छप व्यापार था। उसके कानों में आज फूलदार बालियां, नाक में लौंग फूल मार का कील थी, गले में तुलसी की कंठी थी, इसमें बीच बीच में बहुत छोटे साइज के सोने के तावीज थे, हाथ में हरे रंग की रेशम की चूड़ियां भी थी। घर में असबाब बस इतना ही था, एक तख्त, एक जल चौकी, एक नारियल की हुक्की, एक अलगनी पर पांचागढ़, तीन पाड़, माछ पाड़, फूल पाड़, साड़ियों के साथ एक बैंगनी रंग की खजूर कड़ी धोती, दीवार पर कुछ सस्ती तस्वीरें। शशि जिस समय मातंगिनी के घर में आकर घुसा उस समय संध्या होने को थी। हरनाथ मैत्र के घर के पास वाले तालाब के किनारे से जब वह लौटा था तब से उसके मन की एक अस्वाभाविक अवस्था हो रही थी। उसने समझ लिया था कि कमला डूब गई है, इससे उसे खुश होना चाहिए था, कारण कमला हरनाथ की लड़की थी और हरनाथ ने उसे समाज से अलग करने का आंदोलन खड़ा किया था। कमला की मृत्यु शशि के उसी अपमान का बदला है। उसे बेचैनी सिर्फ इसलिए हो रही थी कि उसे अपनी प्रसन्नता प्रकट करने के लिए कोई दूसरा आदमी दिखाई नहीं पड़ता था। वह बहुत पहले ही मातांगनी के निकट अपना आनंद जताने के लिए जा पहुंचता, लेकिन योगेंद्र मित्र का बदमाश लड़का हरेंद्र दरवाजे पर धरना दिए बैठा था, जिससे नाहक इतनी देर हो गई। और हरेंद्र के वहां से हटते ही शशि सीधा माती के घर पहुंचते ही बगल में छिपी हुई शराब की बोतल निकालकर बोतल वासनी की सेवा करने लगा। तीन चार प्याली पीने पर भी जब नशा नहीं जमा तब शशि मातांगनी को एक प्याली प्रसाद देकर आप गांजा मलने बैठा। मातांगिनी की तबीयत उस समय खुश नहीं थी। उसने शशि की आंख बचाकर वह सारा प्रसाद मोरी में गिरा दिया। उधर शशि ने चिल्लम तैयार करके उसमें आग रखकर साफी लपेटकर कस कस कर तीन चार दम लगाए। कोठरी में धुआंधार करके चिल्लम उलटकर आप ही आप हंसने लगा। मातांगिनी घूमकर एक बार सिर से पैर तक तीव्र दृष्टि से शशि को देखकर बोली, अरे पागल की तरह आप ही आप हंसा क्यों जा रहा है? खुशी होने पर हंसी तो आती है ना, शशि ने कहा। मातांगिनी, हंसी खुशी तो खूब देखती हूँ, अब बताओ तो मेरे रुपयों का क्या हुआ? शशि, अरे रुपयों की बात क्या कहती है, मैं तुझे ऐसी खबर सुना सकता हूँ लाख रुपए की।
जानती है आज क्या हुआ है? अच्छा सुन, उसी पुरोहित साले की लड़की कमला ना कमला डूब मर गई। किसी ने जगह नहीं दी, ना सास ने ना माँ बाप ने। जाती कहाँ? तालाब में डूबकर मर गई। मैं अभी अपनी आंखों से देखे चला आ रहा हूँ। यद्यपि शशि ने कमला को डूबते नहीं देखा था, तब भी उसने जोर से देकर कहा, मैं अपनी आंखों से देख आया हूँ। शशि की तरह जो पक्के खिलाड़ी आदमी हैं, वे अपनी चाल और अपनी बुद्धि पर अधा विश्वास रखते हैं, अपने को एक तरह दिव्य दृष्टि से युक्त समझते हैं, अपने ऊपर बहुत ही ज़्यादा विश्वास करते हैं। मातांगनी आंखें माथे चढ़ाकर दम भर आश्चर्य से देखती रही, कही, सच, लौंडिया डूबकर मर गई? शशि, डूबकर मर गई? अरे उसने आत्महत्या कर ली, चुड़ैल होगी, फिर तू रुपयों का तगादा करेगी तो तेरी गर्दन मरोड़ देगी। ब्राह्मण की बात कभी झूठ नहीं होती। मातांगनी चिढ़कर बोली, गर्दन मेरी क्यों मरोड़ेगी? तुम्हारी मरोड़ेगी, तुम्ही ने तो ब्राह्मण की बेटी को नाहक फंसा दिया, कलंक लगाया उसके ऊपर। राम राम, बेचारी की जान व्यर्थ हो गई। औरत थी, ब्राह्मण थी, छी। शशि ने एक तिरछी तीक्ष्ण कटाक्ष छोड़कर कहा, माती तू नशे में तो हो गई है क्या? मातंगनी ने झनक कर कहा, नशे में वही होगा जो बोतल की बोतल सोख रहा है। तुम्हारी शराब इस मोरी में पड़ी है, सूंघ कर देख लो। छी छी छी, आदमी इतना जुल्म इत, भगवान से सहा जाएगा? छी, कैसे आदमी हो तुम? तुमको ब्राह्मण के शाप का खौफ नहीं? शशि क्रमशः उत्तेजित हो रहा था। उसने नशे में लाल आंखों को विकट रूप से नचाकर विद्रूप स्वर में कहा, ब्राह्मण हूँ, पुरोहित भी कोई ब्राह्मण है? मुझसे बढ़कर कौन ब्राह्मण होगा? मैं मुखर्जी का बेटा शशि मुखर्जी, वह साला मैत्र मुझे बिरादरी से निकालना चाहता था। मातांगनी, जाओ जाओ, बहुत बड़ाई ना करो, मैं हर बात कहूंगी, उससे चाहे कोई बिगड़े चाहे खुश हो। कहावत है ना, सबसे बढ़कर पापी हत्यारा, और वह भी विश्वासघात से हारा। तुम भी ब्राह्मण हो, तुम महापापी हो। जिसने अपना लोक परलोक बिगाड़कर इतने दिन तुम्हारी सेवा की, उसी का सर्वस्व ब्याज का लोभ दिखाकर फुसलाकर ले लिया, एक औरत के रूपे हजम कर लिए। उसके बाद और एक भले आदमी की लड़की को पर झूठा कलंक लगाकर जान तक ले ली। तुम भी ब्राह्मण हो, तुम आदमी हो। शशि ने बिगड़कर कहा, देख माती, कहता हूँ गुस्सा ना दिला, मैंने बेकारी कलंक लगाया है, मैंने सब अपनी आंखों से देखा है। माती ने कहा, और क्या, जानबूझकर जो झूठ बोलता है वह नरक का कीड़ा है। तुमने जानबूझकर कमला पर झूठा कलंक नहीं लगाया? मेरी मौसी जब मांदी थी तब कलकत्ते तुमने जो चिट्ठी भेजी थी उसमें क्या लिखा था, याद नहीं? तुमने बेकार ही उस छोकरी पर कलंक नहीं लगाया, झूठे नहीं हो तुम। शशि गुस्से से गिरगिट की तरह सिर उठाकर गुर्राने लगा। गुर्रा क्यों रहे हो, आंखें निकाल लोगे? आंखें निकालने की बात सुनकर काने शशि का क्रोध सीमा पार हो गया। वह चट से एक थप्पड़ माती के मुंह पर जड़कर कर्कश स्वर में कह उठा, तो ले ले, जितना बड़ा मुंह नहीं उतनी बड़ी बात। ब्राह्मण के मुंह लगती है, ब्राह्मण का अपमान करती है। माती भी उठ खड़ी हुई, हाथ मटकाती हुई बोली, खबरदार ब्राह्मण, निकल जा मेरे घर से, मुझ पर हाथ चलाने वाला तू होता कौन है? मेरा सर्वस्व हजम करके कर, कहता है शर्म नहीं आती? कहावत है ना, रोटी ना कपड़ा, सेत मेत का भतरा, दूर हो जा मेरे घर से।
शशि, देख माती तो गुस्सा बढ़ा रही है, जमींदार तुझे गाँव से निकालकर बाहर किए देता था, मैंने कह सुनकर यह जगह दिलाई और आज मुझ पर गुर्राती है, मुझसे बैर करती है, मैं कल ही जमींदार बाबू से करूँगा, कहूँगा तूने मुझे समझ के रखा है। सिर मुड़ाने की बात सुनकर माती कढ़ाई का बैगन हो गई। उसने कहा, जमींदार, जाना जमींदार बाबू के पास, मैं भी वहीं जा सकती हूँ, जाकर सब सच्चा हाल कहूँगी, तेरा भंडा फोड़ कर दूँगी। उसके बेटे पर तूने झूठा कलंक लगाकर घर से निकलवा दिया, सच सच बता दूँगी। शशि, जाना जा, कौन तेरी बात पर यकीन करेगा, जा। मातंगनी पर भी जैसे भूत सवार हो गया। उसने कहा, विश्वास करते हैं या नहीं वो तो मैं देख ही लूँगी, कलकत्ते की वह तेरे हाथ की चिट्ठी भी लेती जाऊँगी, जाकर जमींदार बाबू की और उन, और उनको उनकी जोरू को दिखाऊँगी, तब तो विश्वास करेंगे, मैंने उसे फेंका नहीं है, वह अब तक मेरे पास है। सुनते ही एकाएक शशि नरम हो गया। माती, तू अभी भी नाराज है? माती ने झुनक कर कहा, रहने दे दुलार, काती की बहन माती अब तेरी बातों में नहीं आती। शशि ने कहा, वह चिट्ठी कहाँ रखी है, मुझे दिखा। ना दिखाऊँगी, ना दिखाऊँगी, देखूँ तू मेरा क्या कर लेता है, मैं तेरा जहर का दांत तोड़ूँगी, तूने मेरी रकम हजम कर ली, मेरा सर्वस्व लूट लिया, सब जाकर कहूँगी, जो चोर ठग बेईमान। शशि फुल उसको बहलाता हुआ बोला, ना देगी ना दूँगी, ना देगी ना। बात बढ़ गई। मातंगिनी ने भी जीत पकड़ ली। उसने बार बार तीनों बार नहीं नहीं कहा। शराब और गांजे ने शशि के दिमाग पर पूरा कब्जा कर लिया था। दिमाग एकदम गर्म हो रहा था। उसके ऊपर मातंगिनी की कड़ी बातों ने आग में घी का काम किया। नौकरी जाने और अपनी करनी का दंड पाने की संभावना से वह एकदम बेसंभाल हो गया। उसे इतना सब्र ना हुआ कि उस समय चालाकी करके माती से वह चिट्ठी ले लेता। बदमाश शशि ने फौरन झपट कर माती को गिरा दिया और उसकी छाती पर दोनों घुटने टेक कर बैठ गया और दोनों हाथों से उसका गला घोटने लगा। मातंगनी के आतरनाद और गौगो सुनकर कात्यायनी दुकान से उठकर जब भीतर आई, उस समय तक मातंगनी शांत हो चुकी थी, सांस नहीं चल रही थी। छोड़ छोड़, पाजी ने खून कर डाला, खून खून कहती हुई चिल्लाती कात्यायनी ने मोहल्ला भर सिर पर उठा लिया। यह देख शशि ने माती को छोड़ शराब की बोतल कात्यायनी के सिर पर दे मारी, जिससे वह घायल हो गई। कात्यायनी ने बाहर निकलकर चिल्लाकर गालियाँ देकर लोगों को जमा करना शुरू कर दिया। इसी मौके में शशि खिसका जा रहा था, लेकिन एक तो बाजार का दिन था, दूसरे मजिस्ट्रेट साहब आने वाले थे। उनके लिए हाट बाट दुकान पर सब सजाया जा रहा था, जिसमें अनेक बेकार घुमक्कड़ लोग शाम हो जाने पर भी वहां जमा थे और हकीमों के दर्शनों की राह देख रहे थे। इसी कारण शशि इच्छा मन ही मन रह गई, वह भाग ना सका। जमींदार का नौकर होने पर भी गिरफ्तारी से बच ना सका। आखिर धर्म भी तो कोई चीज है।